जय हिंद दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM आप सबका खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। आज हम पीपी Raffia की एक और गाड़ी लोड कर रहे हैं। मैं आपको दिखा दूँ, ये है पीपी Raffia की गाड़ी जो हम लोड कर रहे हैं। तो चलिए मैं आपको पूरे इंस्ट्रक्शन, पूरी जानकारी देता हूँ।
दोस्तों आज हम प्लांट वेस्ट पीपी Raffia की गाड़ी लोड करने वाले हैं और हम आए हैं मध्य प्रदेश के भोपाल शहर के गोविंदपुरा इंडस्ट्रियल एरिया में। यहाँ पे हम plant waste PP raffia load करेंगे। इस रफिए में ब्लैक पीपी वोवन बैग्स भी अवेलेबल है। हमारे क्लाइंट की रिक्वेस्ट को कंसिडरेशन में लेते हुए हम ये black PP raffia bag load करवा रहे हैं। ये ब्लैक बैग क्लाइंट्स के यहाँ 10 से 15 रुपये नग यानी कि पर पीस पे बेचा जा रहा है और हम plant waste PP raffia kilo के दर पे ही बेचते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं, आपको सबसे पहले इस बात का ख्याल रखना है कि आपको हमेशा की तरह गाड़ी 6 टायर की लेनी है जो 19 फीट कम से कम लंबी हो और ऊपर से ओपन हो, क्योंकि अगर गाड़ी ऊपर से ओपन होगी तभी आप थप्पी सही से लगा पाएंगे, तभी आप बहुत अच्छे से लोडिंग कर पाएंगे। लोडिंग करना एक हुनर है जो हर एक स्क्रैप बिजनेसमैन को स्क्रैप इंडस्ट्री में आना चाहिए। ये हुनर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपको पता होनी चाहिए कि किस तरह थप्पी मारनी है, क्योंकि थप्पी पे ही पूरा खेल है। जितनी बेहतर आपकी Raffia बैग्स के बंडल की थप्पी होगी, उतना ही बेहतर आपकी गाड़ी वज़न पकड़ेगी और उतना ही कम आपको गाड़ी भाड़ा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आएगा। आपको इस बात का भी ख्याल रखना है कि अगर आप पीपी Raffia बैग ले रहे हैं तो इसको छोड़ के दूसरा और कोई बैग आप अपने क्लाइंट्स को लोड करके ना दें। एम एस ट्रेडर इस बात का बहुत ही बारीकी से ख्याल रखता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, एम एस ट्रेडर महाराष्ट्र के स्टेट में स्थित है और एम एस ट्रेडर के 45 कंपनीज में टेंडर हैं। इन 45 कंपनी से एम एस ट्रेडर हर महीने 200 टन का प्लास्टिक वेस्ट ट्रेड करती है। हमारे पास पीपी वुवन बैग, जिसे पीपी Raffia भी कहा जाता है, वो अवेलेबल हो जाता है। पीपी घास अवेलेबल होता है, पीपी मिसप्रिंटिंग बैग्स अवेलेबल होते हैं, पीपी अनयूज्ड बैग्स अवेलेबल होते हैं। हमारे पास एलडी दूध पिशवी यानी कि LDP milk pouches, LDP Indothin, LDP liner HM, LDP liner natural milky और इसके साथ साथ हमारे पास अन्य प्लास्टिक्स भी अवेलेबल होते हैं। आपको एक बात एम एस ट्रेडर साफ साफ बता देना चाहता है कि एम एस ट्रेडर्स सिर्फ और सिर्फ plant waste, industrial plant waste में ही डील करता है। हम रोड साइड वेस्ट या गांव खाते में डील नहीं करते हैं। एम एस ट्रेडर्स के माध्यम से मैं एम एस ट्रेडर का प्रोपराइटर ये आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप ये Scarp Business सीखना चाहते हैं, अगर आप ये प्लास्टिक वेस्ट बिज़नेस सीखना चाहते हैं, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। हम आपको फ़ी सबलिल्लाह, for the sake of Allah, हम आपको free of cost information provide कराएंगे, आपको ग्रूम करेंगे और आपसे बगैर कोई पैसे लिए आपको Scarp Business की सारी जानकारी देंगे ताकि बेरोज़गारी हमारे देश से दूर हो। एम एस ट्रेडर के फाउंडर संस्थापक श्री हाजी आज़म सैफुल्ला Khan Saheb का ये लक्ष्य और गोल है कि अगर बेरोज़गारी को देश से है भगाना तो उद्योग को दिल से है बढ़ाना। आओ मिलके उद्योग करें और Scrap Industries की जो हमारी जानकारी है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। एक बात का और ख्याल रखें कि स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे अगर आप फ़ोन करते हैं और हम आपका फ़ोन नहीं उठाते हैं, इसका मतलब हम स्क्रैप गाड़ी लोड करने में बिज़ी हैं या हम ड्राइव कर रहे हैं या किसी अन्य कामों में बिज़ी हैं, तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे कि क्या आप अवेलेबल हैं और हम आपको कॉल कर लें, तो हम आपको टाइम बता देंगे, उस वक्त पे आप हमें कॉल कर लीजिएगा। इससे आपका भी वक्त ज़ाया नहीं होगा और साथ ही साथ आप डीमोटिवेट भी नहीं होंगे और आपको ये गलत ख्याल भी मन में नहीं आएगा कि एम एस ट्रेडर वाले वीडियो में दिखाते कुछ और हैं और हकीकत में है कुछ और। और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो मेरे भाई हमारे साथ बिज़नेस करना चाहते हैं, हमारे साथ व्यापार करना चाहते हैं, एम एस ट्रेडर्स के दरवाज़े उनके लिए खुले हैं, वो हमें स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। मैं आपको कुछ बेसिक डिटेल्स बताना चाहूँगा जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है Scarp Business करने के लिए। सबसे पहली चीज़, इस बात का आप ख्याल रखें कि आप जब भी स्क्रैप की गाड़ी लोडिंग करने के लिए लें, आप ट्रांसपोर्ट से ये क्लियर कट बात कर लें कि सापी सापी भाड़ा, यानी कि no loading charges, no unloading charges. हम ड्राइवर को एक रुपया भी एक्स्ट्रा नहीं देंगे भाड़े को छोड़ के। तो इस बात का ख्याल करने से आपके पैसे बचते हैं, क्योंकि इस ट्रांसपोर्ट लाइन में कुछ ड्राइवर ऐसे भी हैं जो आपसे बात बात पे सौ दो सौ रुपये किसी ना किसी ज़रिए से निकालने की कोशिश करेंगे ताकि उनको दो पैसा ज़्यादा मिल सके। इसी के लिए आपको साफ़ी साफ़ी भाड़े के बारे में बात करनी है, जिससे आपके दो पैसे बच जाएंगे। इस बात का भी आपको ख्याल रखना है कि अगर आप लोडिंग के लिए लेबर बाहर से हायर करते हैं तो उन्हें रिफ़्रेशमेंट ब्रेक ज़रूर दें। रिफ़्रेशमेंट ब्रेक देते वक्त आप उनके लिए कुछ कोल्ड ड्रिंक या चाय लेके आएँ ताकि वो रिफ़्रेश हो सके, उनका दिल लगे और उन्हें ये वर्चुअली मेंटली महसूस हो कि आप उनका ख्याल रखते हैं और फ़िक्रमंद हैं। इससे वो दुगनी ताकत से काम करेंगे और आपकी गाड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा माल लोड करेंगे और कम समय में आपकी गाड़ी लोड करके देंगे। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा अगर आप बिज़नेस में नए हैं या फिर आप किसी अनजान व्यक्ति से व्यापार करना चाहते हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि आप एडवांस को अवॉइड करें, क्योंकि ज़्यादातर चांसेस होते हैं जब आप एडवांस देते हैं तो ख़तरे की घंटी बज सकती है। ऐसे में आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आप फेस टू फेस डील करें ताकि आप जो माल एक्सपेक्ट कर रहे हैं वही माल आपको देखने मिले और वही माल आप लोडिंग कराएं। इससे रिस्क फैक्टर कम हो जाता है। तो जितने नए व्यापारी हैं उनको ये एक बिज़नेस टिप है, इसको ज़रूर फॉलो करें। और जो लोग अनजान व्यक्ति के साथ डील करने जा रहे हैं वो इस बात का ख्याल रखें कि विद जीएसटी आप उनके साथ डील करें। और जीएसटी की जो गवर्नमेंट वेबसाइट है वहाँ पे आप जाके सामने वाले व्यक्ति के नंबर का जीएसटी वेरीफाई करें। इससे आपको उसकी क्रेडिबिलिटी मालूम होगी कि वो रेगुलर बेसिस पे टैक्स भर रहा है कि नहीं। और जो व्यक्ति टैक्स भरता है वो व्यक्ति कम खतरनाक होता है, वो व्यक्ति कौन करने से बहुत परहेज़ करता है और उससे आपको धोखा होने का खतरा बहुत कम होता है। तो ये बेसिक फैक्टर्स का आप ख्याल रखें किसी भी व्यापारी के साथ व्यापार करने से पहले।
ऐसे ही अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, इससे हमारा हौसला बढ़ेगा और हम और बेहतर कंटेंट आपके लिए लेके आएंगे। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आप एम एस ट्रेडर्स के ज़रिए Scrap Industries को सीखना चाहते हैं, Scrap Industries में दाखिल होना चाहते हैं, तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं। हम विदाउट कंसल्टेंसी फ़ी लिए फ्री ऑफ कॉस्ट फ़ी सबीलिल्लाह हम आपको जानकारी देंगे, गाइड करेंगे और ग्रूम करेंगे। और जो हमारे साथ बिज़नेस करना चाहते हैं वो भी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं। मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM अभी के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।